अस्सलाम वालेकुम। तो ये देखिए, आज हमने McDonald style cheesy hash brown बनाया है। देखिए, ये कितना ही मज़ेदार नज़र आ रहा है। चलिए आपको इसकी रेसिपी दे देते हैं। तो हमने यहाँ पर सबसे पहले कुछ आलूओं को अच्छे से पील करके वॉश करके रख लिया है। अब इसका फाइन, बहुत ही थिन स्लाइस करना है। ये देखिए, पहले आप इस तरह से इसे कट कर लीजिए और फिर इसे एक बार फिर से घुमा करके कट करिए, यानी इसे हमें चॉप करना है। चॉपर में इसे मत करिएगा, कोशिश करिएगा इसे हम नाइफ से कट करें। बहुत ही फाइनली इसे चॉप करना है। तो ये हमारे सारे आलू कट हो गए हैं, फाइनली चॉप हो गए हैं। अब इन्हें हम इसका स्टार्च निकालना है, तो इसके लिए पहले हम इसे पानी में डिप कर देंगे और फिर इसे अच्छे से दो तीन पानी से वॉश करेंगे और स्ट्रेनर की मदद से इसे निकाल लेंगे। इसमें स्टार्च बहुत ज़्यादा होता है तो इसे अच्छे से वॉश करना बहुत ज़रूरी है। ये बहुत ही यमी बन के तैयार होगा और इंशाल्लाह आपके बच्चों को और आपको भी बहुत पसंद आएगा। तो एक बार आप ज़रूर इसे ट्राई करिएगा। और अगर अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप इसे लाइक और शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब भी कर दीजिए। फिर हमने एक पैन में थोड़ा सा कुकिंग ऑयल लिया और इसमें हमने जो अपने पोटैटोज़ को वॉश करके रखा है उसमें डाल देंगे। इस वक्त फ्लेम आपकी मीडियम टू लो रहेगी, साथ में थोड़ा सा नमक भी ऐड कर देंगे। अब इसे हमें गलने तक पकाना है, माने इसे टेंडर हो जाना है, मैश नहीं होना है। तो इसे आप चलाते हुए पका लीजिए, बीच-बीच में आप इसे चेक करते रहिए। ये देखिए हमारा ये आलू जो है वो टेंडर हो गया है पर मैश नहीं हुआ है। इसके बाद हम इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। हल्का सा इसे ठंडा हो जाने दीजिए। आप इसके लिए इसे रूम टेम्परेचर पे छोड़ दीजिए। अब इसमें हमने आधा बोल कॉर्नफ्लोर ऐड किया है, यानी दो बड़े खाने के चम्मच भर के।
अब इसे स्पून की हेल्प से अच्छे से मिला लेना है, मैश नहीं करना है। इसमें चंक्स आलू के आने चाहिए। एक बटर पेपर लीजिए और इसे इवनली इस पर स्प्रेड कर दीजिए। अब एक ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक शीट लीजिए, इसके ऊपर इसे रखिए और रोलिंग पिन की मदद से इसे रोल कर लीजिए, यानी बेल लीजिए। जितना थिन आप कर सकते हैं उतना कर लीजिए, बहुत ज़्यादा मत करिएगा नहीं तो टूट जाएगा। अब इसके हमें पीसेस कट करने हैं। अपनी हाथों के हेल्प से इसे चारों तरफ से इक्वल कर लीजिए, इजीली आपसे जैसे हो जाए। ये देखिए, हमने इसे कट कर लिया है। इसके बाद आप चाहें तो इसे ऐसे ही फ्राई कर सकते हैं, लेकिन अभी हम चीज़ी हैश ब्राउन बना रहे हैं तो इसमें हम चीज़ अप्लाई करेंगे। इसके लिए पहले हमने इसको स्क्वायर कट किया, उसके बाद हमारे पास चीज़ था, हमने इस पर चीज़ अप्लाई किया। ये हमारे पास सिंपल चीज़ है, स्लाइस चीज़। आपके पास मोज़रेला है तो मोज़रेला अप्लाई कर दीजिए। ये देखिए, इसको इस तरह से इसके ऊपर अप्लाई कर दीजिए। हमने एक चीज़ स्लाइस को लिया, कट किया और एक के ऊपर एक करके उसका लेयर बना दिया है। अब दूसरा वाला जो पीस है उसके ऊपर इसे रख करके कवर कर दीजिए। अब इस एक पैन में कुकिंग ऑयल गरम कीजिए और फिर इसमें इसको ड्रॉप कर दीजिए। फ्लेम हाई मत रखिएगा, स्लो टू मीडियम। पहले मीडियम रखिएगा, एक बार जब इसमें कलर आ जाए तब इसे स्लो कर दीजिए और फिर इसे फ्लिप कर दीजिए। ये देखिए, एक एक करके हमने इसमें सारे पीसेस ड्रॉप किए और उसके बाद इसे अच्छा सा कलर आने तक फ्राई कर लिया। ये देखिए, आपको चीज़ नज़र आ रहा होगा, चीज़ हमारी मेल्ट हो गई है।
तो इस तरह से बहुत ही इजीली हम इसे अपने घर पर भी बना सकते हैं। तो ये हमारा मज़ेदार सा hash brown cheesy McDonald style बनके तैयार है। इंशाल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएगा। दुआओं में याद रखिएगा। अभी मैं इसे आपको तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए, इसके अंदर कितनी चीज़ है। आपके बच्चों को और आपको खाकर मज़ा आ जाएगा। मेयोनीज़ और टोमेटो केचप से हमने इसका डिप भी तैयार किया है। आपको जैसी डिप पसंद है, आप वैसी डिप बना लीजिए।
फिर मिलेंगे। Thanks for watching.